दोस्तों, बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर राजकुमार हिरानी इन दिनों Dunki के अलावा एक और फिल्म को लेकर काफी ज्यादा चर्चाओं में बने हुए हैं। राजकुमार हिरानी इंडियन क्रिकेट टीम के खिलाड़ी के ऊपर फिल्म बनाना चाह रहे हैं। हालांकि अभी राजू हिरानी ने फिल्म के हीरो का नाम पब्लिकली नहीं बताया, लेकिन बॉलीवुड के अंदर खानों से इस फिल्म के मेन लीड एक्टर का नाम पता चल गया है। दोस्तों, राजकुमार हिरानी कौन से क्रिकेट स्टार पर फिल्म बनाने वाले हैं और बॉलीवुड का कौन सा एक्टर उनकी इस फिल्म में लीड रोल में दिखाई देगा, आपको बताएंगे। बस बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक। दोस्तों, अगर आप क्रिकेट के फैन हैं, क्रिकेट देखना पसंद करते हैं तो आपके लिए गुड न्यूज है। टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर मोहम्मद अजरुद्दीन, महेंद्र सिंह, मिताली राज, कपिल देव और प्रवीण तांबे के बाद अब एक और इंडियन क्रिकेटर की बायोपिक जल्द ही बड़े पर्दे पर देखने को मिलने वाली है। इस महान खिलाड़ी का नाम है लाला अमरनाथ। गुजरे हुए जमाने के एक दिग्गज क्रिकेटर की बायोपिक को जाने माने डायरेक्टर राजकुमार हिरानी डायरेक्ट करने वाले हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ये फिल्म दिसंबर में इसी साल रिलीज हो सकती है, जिसे फरहान अख्तर की कंपनी एक्सेल एंटरटेनमेंट के तहत बनाए जाने का प्लान है। दोस्तों, बता दें कि अभी कुछ समय पहले बॉलीवुड की गलियारों से ऐसी खबरें सुनने को मिल रही थी कि पठान की सक्सेस देखने के बाद डायरेक्टर राजकुमार हिरानी अपने क्रिकेट वाले प्रोजेक्ट में Shahrukh Khan को कास्ट करना चाहते हैं। वो ऐसा करने का मन बना रहे हैं और राजकुमार हिरानी ने Shahrukh Khan को इस फिल्म की स्क्रिप्ट भी सुना दी है। हालांकि इस बात में थोड़ी सच्चाई भी है और थोड़ी अफवाह भी। हाँ, ये बात बिल्कुल सच है कि राजकुमार हिरानी ने मेगा स्टार Shahrukh Khan से लाला अमरनाथ की बायोपिक के बारे में डिस्कशन किया था, लेकिन उन्होंने ये फिल्म Shahrukh Khan को ऑफर नहीं की थी। दरअसल हिरानी और Shahrukh Khan पहली बार फिल्म Dunki में एक साथ काम करने जा रहे हैं। Dunki के सिलसिले में जब राजकुमार हिरानी की मुलाकात Shahrukh Khan से हुई थी, तब उन्होंने Shahrukh Khan को Dunki प्रोजेक्ट और लाला अमरनाथ वाले प्रोजेक्ट दोनों की कहानी सुनाई थी और कहा था कि आपको दोनों में से जिस पर भी लगे कि काम करना चाहिए वो प्रोजेक्ट आप अपनी तरफ से फाइनल कर दें। Shahrukh Khan ने Dunki को चुना और बायोपिक को साइड में रख दिया गया। फिलहाल के लिए बायोपिक वाला काम रुका हुआ है। उसी दिन से साफ हो गया था कि Shahrukh Khan अब लाला अमरनाथ की बायोपिक नहीं करेंगे। इस फिल्म के एक्टर के लिए राजकुमार हिरानी ने एक बार फिर तलाश शुरू कर दी और उनकी तलाश बॉलीवुड के खिलाड़ी पर आकर खत्म हो गई है। जी हाँ दोस्तों, खबर है कि राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म लाला अमरनाथ की बायोपिक के लिए डायरेक्टर ने बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार को फाइनल किया है। Dunki की रिलीज के बाद राजकुमार हिरानी लाला अमरनाथ की बायोपिक को पुनर्जीवित करना चाहते हैं और उन्होंने इसके लिए अपनी राइटर टीम को भी सौंप दिया है काम। उन्होंने कहा है अपनी राइटर टीम से कि इस साल के आखिर तक उन्हें इस फिल्म की स्क्रिप्ट तैयार चाहिए। ये कहानी एक ऐसी है जिसके बारे में हिरानी काफी ज्यादा भावुक हैं और वो इस पर काम शुरू करने के लिए एक्साइटेड भी हैं। राजकुमार हिरानी के करीबी सूत्र ने जानकारी दी है कि इस फिल्म के लिए अक्षय कुमार को फाइनल किया गया है। जानकारी देते हुए सूत्र ने कहा, लाला अमरनाथ की बायोपिक कोई विशिष्ट स्पोर्ट्स बायोपिक नहीं है। हिरानी अपनी कहानी अपने सामान्य मनोरंजक तरीके से ही बनाएंगे। लाला के करियर, उनकी प्रतिभा और भारतीय क्रिकेट पर उनके स्थायी प्रभाव को खूबसूरती से दिखाया जाएगा।
फिल्म में एक ए लिस्ट युवा स्टार के होने की उम्मीद थी, लेकिन इस फिल्म में डायरेक्टर ने अक्षय कुमार को फाइनल कर लिया है। दोस्तों, बताते चले कि राजकुमार हिरानी ने स्वतंत्र भारत के पहले क्रिकेट कप्तान लाला अमरनाथ की बायोपिक को बनाने का मन बना लिया है और अब उन्होंने ये प्रोजेक्ट पूरी तरह से लॉक भी कर दिया है, जिन्होंने उन्नीस सौ बावन में पाकिस्तान के खिलाफ अपनी पहली टेस्ट सीरीज में भारत का नेतृत्व किया था। राजकुमार हिरानी को संजू, थ्री इडियट्स, पीके, मुन्ना भाई, एमबीबीएस और भी फिल्मों के लिए जाना जाता है। फिलहाल वो Shahrukh Khan, तापसी पन्नू, विक्की कौशल और बोमन ईरानी स्टारर फिल्म Dunki पर काम कर रहे हैं, जो 22 दिसंबर 2023 को रिलीज होने वाली है। बता दें कि Dunki फिल्म में पहली बार ऐसा होने वाला है कि Shahrukh Khan और राजकुमार हिरानी दोनों एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। Dunki फिल्म भी बाकी फिल्मों की तरह एक सोशल मैसेज वाली फिल्म होने वाली है। अक्षय कुमार को देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं या फिर इस किरदार के लिए आपके हिसाब से कोई और एक्टर ज्यादा सुटेबल है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।